जे शंकर साहब, उन्होंने जो स्टेटमेंट जाई की, उन्होंने ये कहा कि इंडिया जो है, वो दो लाख वेक्सीन्स जो है, दो लाख COVID-19 की डोजिस जो है, वो यूएन पीस कीपर्स को देगा, ये एक चक्का है, जो कि इंडियन फॉरम मिनिस्टर, इंडियन गॉर्मर्मर फ्रू आये, वो पाकिसान में आ गई, हाँ, पाकिसान में आ गई, अचा हमने इंडियन्स को भी फाएदा दिया, इंडिया से मगवाता है, और एमारे लिए बहुत-बड़ा चेलिज बन गया था, कि पाकिसान में जो वेक्सीन इसवकद इस वकत इस्तमाल की जा रही है, व पीसुब में भैक्सिन डिप्लोमेसी से भी भारत का कद और बढ़ा है। अब तक 92 देशों ने भैक्सिन के लिए भारत से अन्रोध किया है और एह लिस्ट दिन पर दिन लंबी होती जा रही है। चंद देश जिसमें चीन विशेशकर सामिल है जलन महसूस कर रहा है। इसी कारण परसो एक जूटी खबर फैला दी गए कि साउथ भिरका ने भारत की भैक्सिन को लोटा दिया है। इस समझ में कुछ और चर्चा इस वीडियो ब्लोग के अंत में करेंगे। उसके पहले आए ये सुनते हैं कि पाकितानी मीडिया भारत के इस रसूख को किस तरह से देख रही है। जे शंकर साब जो के पूरी जिन्दगी उन्होंने फॉरण सर्वस में काम किया है। उन्होंने जो स्टेट्मेंट जाई की उन्होंने ये कहा कि इंडिया जो है वो दो लाख वेक्सीन जो हैं दो लाख COVID-19 की डोजिस जो हैं वो यूएन पीसकीपर्स को देगा। अच्छा ये बड़ी इंटरस्टिंग चीज़ है कि जो यूएन पीसकीपर्स हैं वो पूरी दुनिया में तकरीबन बारा पीसकीपिंग ओपरेशन्स हैं एक्रॉस दो वर्ड जो कर यूनाइट बड़ा नंबर है ये जो यूएन पीसकीपर्स का और तकरीबन अगर आप ये समझें कि दुनिया की एक सो इकी जो मुमालक हैं एक सो इकीस मुमालक जो हैं वो यूएन पीसकीपिंग मिशन्स में अपना रोल प्ले कर रहे हैं और पाकिस्तान भी उन मुमालक में से हैं जो क सबसे ज़ादा UN peacekeepers में अपने troops बेचता है so technically इंडिया की जो vaccine होगी वो पाकस्तानी soldiers को भी लगेगी क्योंकि वो UN के तहता आ रही है so इंडिया की vaccine जो है वो पाकस्तानी peacekeepers को भी लगेगी मुझे याद तो नहीं exact number कि कितने पाकस्तानी peacekeepers और कहां कहां missions में हैं लेकिन ये एक बहुत बड़ी development है अच्छा इंडिया इस हवाले से ये कह रहा है कि हमने जो है वो तकरीबन जो के जिसे कहते हैं कि दो लाक के करीब doses तो देनी हैं क्योंकि उसके लिए उनके पास जो औरडी मुझूद हैं पचानवे हजार के करीब हैं तो इंडियान इस ओफर की वज़ा से United Nations के जो General Secretary है जिदा आप Antonio Goodras उन्होंने इसको बड़ा welcome किये और जारी बात है ये काम तो America को करना चाहिए था ये काम तो England को करना चाहिए था ये काम तो European Union को करना चाहिए था लेकिन somehow इसमें इंडिया ने अपना वो जो multilateral system है जो UN में अपना permanent seed चाहता है उसको establish करने के लिए ये काम किया अभी देखा जाए तो इंडिया इससे पहले ये कह चुका है कि हम जो है वो इंडिया जो है वो अपनी जो critical medical medicines हैं और diagnostic kits हैं ventilators जो हैं वो तकरीबन डेट सो मुमालिक को बेच चुका है और मज़े की बात है कि उस डेट सो मुमालिक में से भी जो 80% वो चीज़ें बेच चुका है वो grant basis पे हैं so it means इंडिया की जो medical industry है वो बहुत बड़ी है और वो बहुत जादा काम कर रहे है हम तो सरफ वो ड़ी जो पे या दूसरे अधारों पर जो करते हैं थ्याप है उन्होंने जो थीज़ दिया थीक बेज़ती है वो तक बादे हैं या इंडिया जो है वो सब इसको आप कैसे थापित करेंगे, यह जो एक संगीन इल्जाम है, जो है, एक ऐसी वैक्सिन मंगवा रहे हैं, जो अभी अंडर ट्राइल होंगे, यह किस हद तक दुरूस्त है? के भी माइंटरिंग जो है, लोगोंगे ने हम थाल हमिल था पर इदारे हैं ही नहीं, देखें, अमेरिका के 448 बीलोजिकल वार हैड्स की उनकीलाब हैं इडिया की 11 जो है व काल बादा है, उल्पी हम दो हैं दो अभ बनादार पासियोंदी करने ही बने हो क्योंदिया को इससे मज़े की बात यह है कि इंडिया और रड़ी 25 ममालक में अपनी कोवर्ट वैक्सिन बेज चुका है और मजीद 49 ममालक में यह वैक्सिन बेज रहा है जिसमें वो यॉरोप भी आता है लेटन अमेरिका है करेबियन है करेबियन है फिर सौथ इस्ट एशिया है पैसिफिक आइलेंड और बहुत सारी जगें हैं जहां पर इंडिया यह चीजें अपनी वैक्सिनेशन जो है वो बेज रहा है और जहां जहां भी UN के लोग बैठे हुआ है उन सब को यह वैक्सिनेशन मिलेगी और 121 ममालक जैसे मैंने आपको पहले बताया कि वह उनको यह उनके लोग जो है वो पीसकेपिंग मिशन में मुझूद है इंडिया के लिए एक बहुत बहुत बड़ी यह एक माइलस्टोन है और दूसरा यह है कि जो कोवेक्स है जो ग्लोबल इनिशेटिव तो ड्वेलफ पर्चेज एंड डिलिवरी वैक्सिन वर्डवाइड है उसके ताइज भी इंडिया अपनी वैक्सिनेशन जो है वो जो ब लिए है तो इस तरह की चीजों का जो फाइदा होता है वो एट इंड अप दे डे बले वो योगा हो भले वो नॉन वाइलेंस डे का मनाया जाना हो बले इस तरह यूएन पीसकीपर्स को यह जो देना वैक्सीन देना हो लेकिन इसका सम्होव डेफिनेटली इसका होगी और इंडिया जो है वो अपने हो कहता है जी वी अदव फार्मेसी अप दो वर्ड ठीक है जी क्योंके हम तो पूरी दुनिया में जो ग्लोबल वैक्सीन चैलेंजेज हैं उसको हम कर रहे हैं पूरा करने कुश कर रहे हैं जा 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 वैक्सीन चाहिए और मज़े की बा चिमर ने जारी बात है मारा चका वो इस चीज़ को जिम्मेदारी के साथ बियान कर रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त जितनी वैक्सिन आ रही है जो हमारे दोस्त मुलकों की तरफ से भी डोनेट की जा रही है वो यहां पर हत्मी नताइच के बगेर यहां पाकिस्तान जो है इस वक्त जितनी अंडर ट्रायल मेडिसं की बकाइदा एक तजर्बागाब बनाुई है कैंसर समेथ मुखतली अमरास की आपर जो तजर्बागात किये जाते हैं उनकी मेडिसन पाकिस्तान में लाईजाती है और यहां पर मरीजों पर तजर्बापा च पैसराद कियाओंगे यानि कि आपको बिल्कुल एक तरबा गा के तोर पर इस तवाल जा रहा है अंडर ट्राइल वैक्सीन आना और इसके बाद इसकी नोगे के दूरियाँ और इसकी तरबे मेले को डी कंट्रोलात देना। तो एक अंडर ट्राइल इसलियugen हमें नहीं कहा रहा हूं कि एक जो लंडर ट्राइल का एक जो डिकारड होता है ठ्राइल का एक फेज हते हैं वह समय अभी तक नहां रश्यम झूदाड हैं और हमारे मुल्क में biological testing की qualitative analysis की कोई lay भी नहीं है हमारे मुल्क में जितनी भी even के habitatus की vaccine है उसकी भी test की हमारे पास facility नहीं है एक तरफ तो भारत अपने देश के लोगों को vaccine उपलब्द करा ही रहा है दूसरी तरफ बाहर के देशों को भी vaccine उपलब्द कराने का बीडा उठाया है भारत ने अपने सभी परोसियों को केवल पाकितान को छोड़ कर मुप्त में vaccine की सोकात दी है इसी तरह WHO World Health Organization को भी भारत 10 लाग डोज vaccine मुप्त में उपलब्द कराएगा जो गरीब देशों में फिर बितरिद की जाएंगी खबरों में आप लोगों ने सुना ही होगा पाकितान इसी WHO के vaccine के इंतिजार में बैठा है क्योंकि चीन से जो उसको vaccine दिया गया है वा केवल उसके front line workers के लिए ही प्रयाप्त होगा जैसा कि चर्चा में मैंने प्रारभ में कहा कि अब भारत सरकार ने फैंसला लिया है कि वह peace keeping force को भी भैक्सिन मुप्त में उपलब्द कराएगा भारत केवल भैक्सिन ही नहीं बलकि कोरोना काल में आवस्चक दवाईयां बोडी प्रटेक्टर किट्स, मास्क आदे भी उपलब्द कराती आ रहा है गरीब देशों को मुफ्त में और अन देशों को बाड़ेजी का स्तर पर यह सब उपलब्द कराएगा है भारत के इस भैक्सिन डिप्लोमेसी से आज पूरा विस्व कायल है बिस्व के बड़े देश जिसमें अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, चीन, जर्मनी आदी सामिल है अपने लोगों को ही भैक्सिन उपलब्द कराने में लगे हुए है वहीं भारत अपने साथ-साथ दूसरे देशों को भी मदद कर रहा है सिमा पर चीन के साथ hard diplomacy और भैक्सिन दूसरे देशों को पहुछा कर soft diplomacy जोनो भारत साथ-साथ कर रहा है और इसी soft diplomacy के power की चलते, चीन को पीछे हटना पड़ा है आज का हमारा देश सक्छम देश है, सबल देश है और हमें इस पर गर्ब है आज के लिए बस इतना ही